बाहर खड़े हैं हमारे भाई बाहर जो भी हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी को सुनने के लिए आए हैं वो सब पंडाल में आ जाएं। योगी आदित्यनाथ, योगी योगी योगी, modi, योगी।
दूसरे चरण में कल 12 राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में 89 सीट पर कल वोटिंग होनी है। हालांकि 89 पर होनी थी, लेकिन अब 88 पर होगी, क्योंकि एक मध्य प्रदेश की एक सीट है जिसमें बीएसपी कैंडिडेट का निधन हो गया है। तो कुल मिलाकर के अब पहले चरण में जिस तरीके से खबरें आई, रिपोर्ट आई, जिस तरीके से जो चीजें निकल करके सामने आई, उसमें लगा कि भाजपा पिछड़ रही है। लेकिन क्या दूसरे चरण में भाजपा रिकवरी कर पाएगी? क्या दूसरे चरण में BJP के लिए स्थिति कोई बहुत अच्छी है, या BJP के लिए अभी भी स्थिति अच्छी नहीं है, बल्कि BJP अंदर खाने बगावत से जूझ रही है? सवाल इस बात का है। और मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं जो चुनाव से ठीक पहले एक वीडियो निकल करके सामने आई है, जहां पर BJP की स्टार प्रचारक और एक बड़ा चेहरा hemamalini, hemamalini फंसती हुई नजर आ रही है। hemamalini की सीट पर ही खस्ता हालत जो है वो दिख रही है। और hemamalini के अलग-अलग कई जो है वो इंटरव्यू तो इस वक्त में वायरल है ही, उसके साथ-साथ जो है वो hemamalini को लेकर के अब आरएलडी यानी जयंत चौधरी की पार्टी, उसके अंदर से भी बगावत के स्वर दिखाई दे रहे हैं। देखिए, एक वक्त में जयंत चौधरी को संसद से बाहर करने वाली थी hemamalini। hemamalini मथुरा सीट से जीती और उसी वजह से जयंत चौधरी संसद से बाहर हो गए। और आज जयंत चौधरी तो hemamalini के लिए वोट मांग रहे हैं, लेकिन hemamalini के लिए उनके कार्यकर्ता वो तैयार नहीं है और वो बगावती स्वर दिखा रहे हैं। तो hemamalini की सीट पर मैं बात करूंगा। और दूसरी, कल दूसरे चरण में एक और सीट है, हॉट सीट है, जिस पर बगावत दिखाई दे रही है। वो दूसरी सीट है arungovil की सीट, मेरठ की सीट। मेरठ के अंदर भी भाजपा को नुकसान हो रहा है और मेरठ में arungovil, जो कि टीवी सीरियल रामायण के राम के किरदार में थे और उनका कोई पॉजिटिव पॉइंट नहीं है और उनके साथ में कोई उपलब्धि जुड़ी हुई नहीं है, सिर्फ यही एक उनके साथ में उपलब्धि है, लेकिन वो भी जबरदस्त तरीके से विरोध झेल रहे हैं और खुद उनका एटीट्यूड भी उनके ही जो है वो आड़े आ रहा है। देखिए, कई सीटों पर ऐसा होता है कि बड़ा उम्मीदवार तो पार्टी उतार देती है, लेकिन वो बड़ा उम्मीदवार बड़प्पन नहीं दिखा पाता है और वो बड़ा उम्मीदवार अपने बड़प्पन ना दिखाने की वजह से और अपने व्यवहार की वजह से लोगों से, कार्यकर्ताओं से कट जाता है और लोग और कार्यकर्ता उसको अकेला छोड़ देते हैं कि ठीक है, तुम इतने ही बड़े नेता हो, तुम इतने बड़े आदमी हो, तुम इतनी बड़ी पर्सनैलिटी हो, इतने बड़े सेलिब्रिटी हो, तो जाओ अपने आप चुनाव लड़ लो। और वही दोनों चीज यहां पर होती हुई नजर आ रही है इन दोनों कैंडिडेट के साथ में, अरुण गोविल के साथ में भी और hemamalini के साथ में भी। और इसके साथ साथ कई सीटें और हैं जिन पर बगावत के स्वर दिखाई देने लगे हैं, जो वोटिंग से पहले BJP को चिंता में डालने का काम कर रहे हैं। अरुण गोविल के लिए तो यह तक कहा जा रहा है कि अरुण गोविल साहब जो है वो सनस्क्रीन लगा करके जो है वो चेहरे पर पोत करके तब आते हैं, किसी से हाथ नहीं मिलाते हैं, किसी की माला नहीं पहनते हैं, ना सड़क पर पैदल चलते हैं, गाड़ी गाड़ी के अंदर रोड शो करते हैं। तो मेरठ में भाजपा के लोग उनसे परेशान हैं और इस बात की पुष्टि की है भास्कर के एक रिपोर्टर ने, जिन्होंने अभी हाल में ही उनका वीडियो, उनका जो है वो इंटरव्यू लिया है। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि उन्होंने क्या कुछ ट्वीट करके कहा है। इसके साथ साथ मैं बात करने वाला हूं सबसे पहले जयंत चौधरी की पार्टी आरएलडी के उपाध्यक्ष, आरएलडी के उपाध्यक्ष, प्रदेश उपाध्यक्ष नरेंद्र सिंह की। नरेंद्र सिंह, उनका एक वीडियो जबरदस्त तरीके से वायरल हो रहा है। नरेंद्र सिंह कह रहे हैं कि आरएलडी के नेताओं को BJP घास नहीं डालती है, फिर भी हम बेशर्मी से लगे हैं। मतलब आप समझ लीजिए कि क्या कहना चाह रहे हैं और क्या इसके मायने हैं। हमें सम्मान नहीं मिलता है, प्रचार के लिए गाड़ी नहीं मिलती है, ना तो सम्मान दिया जा रहा है, ना मंच से भाषण देने के लिए बुलाया जाता है, ना कहीं पर कोई पूछ रहा है और ना ही प्रचार के लिए गाड़ी मिल रही है। जेब से हम पैसा खर्च करें, संसद जाएगी hemamalini, ये उन्होंने कहा। आगे वो कह रहे हैं कि वह संसद बन, बन करके मुंबई निकल जाएगी और पैसा हम क्यों खर्च करें। और आगे वो ये भी बता रहे हैं, आप सुनिए जरा वीडियो में, दो मिनट के करीब का वीडियो है, जिसमें वो कह रहे हैं कि महिलाओं के नाम पर सोलह सोलह सत्रह सत्रह गाड़ियां जो है वो अलॉट की जा रही है। हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम तो खुद जो है अपनी गाड़ी से चल रहे हैं, लेकिन जिन कार्यकर्ताओं के नाम पर गाड़ियां बुक की गई हैं वो कार्यकर्ताओं को गाड़ियां दी तो जाएं, आरएलडी के कार्यकर्ताओं को गाड़ियां ही नहीं दी जा रही है। ये जो है वो स्थिति है। तो एक बार सुनिए जरा नरेंद्र क्या कुछ कह रहे हैं।
वो पार्टी की चुनाव से लड़ रही हैं। हालांकि जनपद में इस वक्त हेमा जी का भी भारी प्रत्याशी होने का बड़ा भारी विरोध है और 10 साल उनने चूंकि कोई काम नहीं किया, कोई ऐसा विकास नहीं दिख रहा है और वो बहुत प्रभावशाली महिला है। अगर वो चाहती तो अपने नेतृत्व से, अपने व्यवहार से, अपने कार्यशैली से मथुरा को चमका सकती थी। आज तक कोई उद्योग नहीं आया, आज तक कोई फैक्ट्री नहीं लगी यहाँ, कोई हमारे नौजवान लड़कों को रोजगार नहीं मिला। हमारा टाट टोपोजियम की वजह से यहाँ पे उद्योग नहीं लग सकते, नॉन पोल्यूशन उद्योग। तो इसलिए एक बहुत बड़ी समस्या है, सफाई की समस्या है। ये सोच रहे थे नगर निगम हो जाएगा तो ये पेरिस लंदन फ्रांस बन जाएगा, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। जाम से जूझ रहा है, गंदगी से जूझ रहा है मथुरा। तो इन सब बातों को विचार करने के लिए मैंने कहा था, हेमा जी मेरे घर आई थी, मैं उनका स्वागत है, सम्मान है। मैंने उस वक्त कहा था कि एक, एक आपस में तालमेल समिति बन जाए, हमारी आपकी बैठ के समन्वय समिति जिसको कहते हैं राजनीतिक स्वरूप से, वो बन जाए। उसमें पांच सात लोग हमारे हों, पांच सात लोग उनके हों, बैठ के हम लोग समय समय पे मीटिंग करें। इन लोगों को महिलाओं के नाम से गाड़ियां ली गई हैं, इनको गाड़ियां नहीं मिल रही हैं महिलाओं को। और लोग कहते हैं साहब हमने लो-, लो-, जन, आपके लोकदल के अध्यक्ष से बात कर ली, गाड़ियां किसी ने नहीं, हम महिलाओं के नाम से सोलह गाड़ियां हैं, लेकिन उसके बावजूद भी एक भी गाड़ी नहीं मिल रही।
महिलाओं के नाम से गाड़ियां चल रही हैं।
तो ये तो अपमान है। एक अपने पेट्रोल डीजल से थोड़ी फूकेंगे। चुनाव हेमा जी लड़के बम्बई जाएंगे या दिल्ली बैठेंगे पार्लियामेंट में, तो हम कार्यकर्ता अपने घर से पैसा फूके, डीजल फूके, पेट्रोल फूके। कुछ जो सक्षम है वो कर सकते हैं, हम नहीं मांग रहे, हम अपनी गाड़ी से ही जा रहे हैं। तो अपने जो साधन है उनसे हम काम कर रहे हैं। लेकिन जो लोग इसके योग्य हैं, जिनको साधन मिलने चाहिए, वाहन मिलना चाहिए, उनको खाना मिलना चाहिए, उनको सब कम्युनिटी जो एक हेल्प होती है वो मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल रही है। तो ये अभी भी समय है, मैं आगाह कर रहा हूँ, मैं कोई विरोध नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आगाह कर रहा हूँ कि अभी भी तालमेल बनाकर, और यही नहीं, मैंने वहां भी देखा है मेरठ, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय लोकदल वालों को ज्यादा घास, हिंदी में शब्द है घास नहीं डाल रही है। फिर भी हम बेशर्माई से लगे हुए हैं, चूंकि हमारे नेतृत्व ने हमको निर्देश दिया है कि हमको साथ देना। मैं तो जयंत जी की महानता मानता हूं, वो हारे हैं हेमा जी से, लेकिन वो कह रहे हैं कि पुरानी बातों भूल जाइए। मैं भी हारा हूं हेमा जी से, लेकिन उनके अनुसार मैं भी अनुसरण कर रहा हूं। हालांकि मुझे भी फुरफुरी सी आती है, लेकिन अब क्या करें, लेकिन नेतृत्व का हाथ का वो है आदेश, तो उसका पालन हमें भी करना पड़ रहा है। तो इसलिए हमें कोई विरोध नहीं है, हम हेमा जी का सम्मान कर रहे हैं। हेमा जी।
तो ये स्थिति है hemamalini के लिए। hemamalini के लिए लोगों का इस कदर जो है वो गुस्सा है। BJP गठबंधन के अंदर इस तरह की नाराजगी hemamalini के लिए है। और सोचिए अगर hemamalini को लेकर के इस कदर नाराजगी है तो वाकई hemamalini की दाल गलने वाली है या इस बार बसंती जो है वो इंतजार करती रह जाएगी, सवाल इस बात का भी है। या इस बार भी तांगा खूब मस्ती से चलने वाला है। ये चीजें हैं लेकिन उतना असर नहीं डाल पाएगी, क्योंकि उन मथुरा जो है वो BJP मजबूती के साथ में जीतती रही है। मथुरा में जयंत चौधरी को भी एक वक्त में लोगों ने हरा दिया। जयंत चौधरी की पार्टी यहाँ पर खूब जो है वो दमखम रखती है, तो इसके बाद में क्या होगा अंदाजा आप लगा सकते हैं। अब जरा मथुरा से आप चलिए थोड़े बगल की सीट मेरठ पर। मेरठ में अरुण गोविल, अरुण गोविल जो है वो यहाँ पर उम्मीदवार बनाए गए हैं और अरुण गोविल का इंटरव्यू लिया है, इंटरव्यू लिया है एक पत्रकार ने, वो मैं आपको दिखाऊं। उससे पहले जो है वो जरा एक ये तस्वीर देखिए आप, एक ये तस्वीर देखिए। मंच पर, मंच पर जो है वो योगी आदित्यनाथ आते हैं और योगी आदित्यनाथ मंच पर आकर के वहां पर नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। और आप देखिए कि अरुण गोविल जो हैं वो बहुत बड़े नेता के तौर पर जो है वो सामने आते हैं और चुपचाप से आकर के खड़े हो जाते हैं। जो वर्तमान में सांसद हैं राजेंद्र अग्रवाल, वो बिल्कुल झुक करके जो एकदम से योगी आदित्यनाथ के सामने नतमस्तक होते हुए दिखाई दे रहे हैं। बाकी के भाजपाई जो है वो भी इसी तरीके से नतमस्तक यहां पर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अरुण गोविल जो है वो आते हैं और आकर के चुपचाप से वो टिक जाते हैं। ये जरा तस्वीर, ये वीडियो देखिए आप एक बार। मंच पर जो है वो योगी आदित्यनाथ आए और ये देखिए आप, सफेद कुर्ते में राजेंद्र अग्रवाल वो झुक करके जो है प्रणाम करते हैं, लेकिन योगी आदित्यनाथ के बिल्कुल बगल में, बगल में आकर के खड़े हो गए और योगी आदित्यनाथ को जो है वो नमस्कार तक नहीं किया। योगी आदित्यनाथ को नमस्कार तक नहीं किया। इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि स्थिति यहां पर क्या है, स्थिति यहां पर क्या है और क्या स्थिति होने वाली है। तो दूसरे चरण की वोटिंग से पहले ये अरुण गोविल का जो व्यवहार है, जो योगी आदित्यनाथ तक को जो है वो नमस्कार ना करे और योगी आदित्यनाथ उनकी तरफ झुक करके नमस्कार कर रहे हैं, इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि क्या कुछ माहौल है। इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि किस तरह से जो है वो इन बड़े नेताओं ने बड़प्पन दिखाया है या ये बड़े नेता जो है बड़ा बोझ बन गए हैं। और ये बड़ा बोझ जो है वो पार्टी के नेता ही इस बार सर पर बैठाने से पहले ही उतार देंगे या फिर बड़े बोझ को बड़े नेता को बैठाना तो पड़ेगा ही। सवाल इस बात का है। अब देखिए जरा एक बार आप, ये गौरव पांडे, गौरव पांडे हैं दैनिक भास्कर के रिपोर्टर हैं और उन्होंने इंटरव्यू किया है अरुण गोविल का। अरुण गोविल का इंटरव्यू किया है और अरुण गोविल के इंटरव्यू के बाद में उन्होंने ट्वीट किया है। क्या लिखा है जरा देखिए। अरुण गोविल इस वक्त बस यही सोच रहे हैं कि कब चुनाव खत्म हो और वो मेरठ से मुंबई रवाना हो।
ये बड़ा सवाल है कि कब चुनाव खत्म हो और कब मैं मेरठ से मुंबई रवाना हो जाऊं, क्योंकि यहां पर तो बड़ी दिक्कत है साहब। दरअसल सीरियल में एक्टिंग करना और राजनीति में एक्टिंग करने में जमीन आसमान का फर्क है। ग्राउंड का नेता इस वक्त 40-42 डिग्री तापमान और लू में गांव-गांव की छाक छान रहा है, लेकिन सन क्रीम लगा करके घूम नहीं रहा है। उसे राजनीति तोहफे में नहीं मिलती है, न ही वह अपने आप को भगवान समझता है। लेकिन अरुण गोविल के साथ में ये सब कुछ उल्टा पुल्टा है। वो जनता को छूने से बचते हैं, वो अभी तक खुद को मुंबई से बाहर नहीं निकाल सके हैं और खुद को भगवान ही समझते हैं। राजनीति सेलिब्रिटी तो बनाती है पर सेलिब्रिटी नहीं करवाती है। तो ये जो है उनकी तरफ से कहा गया है और इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि साफ स्थिति क्या है। स्थिति जो है वो आसान नहीं है, आसान नहीं है hemamalini के लिए भी और अरुण गोविल के लिए भी। hemamalini का एक इंटरव्यू वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रही है कि मैं क्या आप गांव-गांव में लोगों के बीच में जाकर के बैठूं, इससे मेरा क्या काम हो जाएगा, इससे उनका क्या काम हो जाएगा, गांव के लोग ज्यादा से ज्यादा फोटो खींच लेंगे। अरे hemamalini जी, आप चले तो जाएं एक बार गांव में, एक बार कम से कम इतना तो कर लें। आप उन लोगों को ना कुछ दे पाई, ना रोजगार दिलवा पाई, ना महंगाई से राहत दिलवा पाई, ना मथुरा के लोगों को जो कायाकल्प करने की बात कही जाती थी ना वो हो पाई है अभी तक। आप फोटो भी नहीं खिंचवा पाएंगे उनसे। आपसे जो लोगों ने उम्मीदें लगाई थी कि hemamalini है, बहुत बड़ा नाम है, modi जी की करीबी है, modi जी को जो कुछ कहेंगी तो modi जी को सुनना पड़ेगा, बहुत बड़ी शख्सियत है। वैसे पांच साल में तो आप नजर नहीं आती हैं, पांच साल में तो आपके अलग-अलग जगह पर कार्यक्रम चलते रहते हैं बड़े-बड़े। तो कम से कम चुनाव के पांच दिन जब आए हैं तो उन पांच दिनों में तो कम से कम लोगों के साथ बैठिए, इतनी तो एक्टिंग कर लीजिए कि वहां पर जाकर के किसी काकी के साथ में, किसी काका के साथ में, किसी दादी के साथ में जाकर के बैठ करके थोड़ा सा दो गुफ-, दो गुफ्तगू तो कर लीजिए। इंटरव्यू भी हो रहे हैं तो hemamalini जी अपने घर पर बुला करके आलीशान कोठी में बैठ करके इंटरव्यू दे रही है। ये, ये तो इन नेताओं का हाल है। इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि इस वक्त में क्या स्थिति है। इसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि इस वक्त में किस तरह के हालात जो है पैदा हो गए हैं। और ये पहले चरण में, पहले चरण में अगर भाजपा पिछड़ गई है और दूसरे चरण में भी वही रिजल्ट रहा जो पहले चरण में हुआ है, तो फिर भाजपा जो है उभर नहीं पाएगी। BJP के लिए ये दूसरा चरण ही करो या मरो का है। और अगर पहले दो चरणों में BJP को झटका लग गया, देखिए 102 सीटों पर चुनाव हो चुका है, कल जो है वो 88 सीट पर चुनाव यानी करीब करीब 200 सीट पर मतगणना पूरी मतदान जो है पूरा हो चुका होगा 200 सीट पर। अब 543 में से 200 सीट में से अगर आपकी 50-60 सीटें आई हैं और विपक्ष के पास में 150 सीट चली गई है, तो आप समझ लीजिए कि आप चुनाव हार चुके हैं। और ये BJP के पास में तो कम से कम रिपोर्ट जरूर जा रही होगी, एग्जिट एग्जिट पोल भले आए ना आए, लोग जो है खुल करके बोले या ना बोले, लेकिन BJP के पास में अंदर खाने सारी रिपोर्ट जा रही है। और BJP के पास में अंदर खाने जो पहुँच रही रिपोर्ट है वो इस बात पर मोहर लगाती हुई दिख रही है कि इस बार क्या होने वाला है, इस बार क्या स्थिति जो है वो रहने वाली है। ये जो है वो इस बार के गणित इस बार इशारा कर रहे हैं। तो अब सीधे तौर पर देखें, सीधे तौर पर देखें तो BJP के लिए कोई बहुत सुखद तस्वीर जो है वो नहीं दिख रही है और BJP संघर्ष करती हुई नजर आ रही है। और संघर्ष अगर BJP एक साथ होकर के करती तो शायद BJP आसानी से चीजों को कर लेती, लेकिन BJP के सहयोगी BJP से नाराज हैं, BJP के सहयोगी भी नाराज हैं। चलिए कोई बात नहीं, हो जाता अगर जनता लोगों BJP के साथ होती तो, लेकिन जनता में भी हमने देखा कि इस क्षेत्र के अंदर, इस क्षेत्र में किस तरीके से राजपूतों की पंचायतें, महापंचायतें हुई है, उसका असर इस बार दिखेगा। ऐसा नहीं है कि उसका असर नहीं दिखेगा, और उसका असर कितना असर डालेगा यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। वीके सिंह का आपने गाजियाबाद से टिकट काट दिया, गौतम बुद्ध नगर, ये सारे जो क्षेत्र हैं, बुलंदशहर, ये सारे जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर राजपूतों की एक अच्छी खासी तादाद है। और जो लगातार मेरठ के अंदर जो है कई पंचायतें हुई है राजपूतों की। और यही वजह थी कि arungovil को यह बताना पड़ा कि मेरी पत्नी ठकुराइन है। अब इससे जो है वो ठाकुर कितने खुश हो पाएँगे, कितने जो है वो अभी भी नाराज हैं, ये तो वोटिंग में ही पता चलेगा। लेकिन कल की सीटों की अगर बात करें तो BJP के लिए स्थिति कोई बहुत ज़्यादा आसान दिखाई नहीं दे रही है। और मैं अगर हाई प्रोफाइल सीट की कल को अगर बताऊँ आपको तो दूसरे चरण में जो प्रमुख चेहरे हैं, rahul gandhi वायनाड से लड़ेंगे, उनकी सीट जो है वो कल वोटिंग होनी है उसकी, उनकी सीट पर। शशि थरूर congress के नेता हैं तिरुवनंतपुरम से, वो एक बार फिर से चुनावी मैदान में है और उनकी सीट पर भी वोटिंग है। एच डी कुमार स्वामी जेडीएस से, जो कि मुख्यमंत्री बनाए congress ने, अब वो भाजपा के साथ गठबंधन में है, तो उनकी सीट पर भी वोटिंग है। hemamalini की हम बात कर ही रहे हैं, arungovil की हम बात कर रहे हैं, हाई प्रोफाइल सीट है ये मथुरा और मेरठ से। पप्पू यादव की सीट पर भी पूर्णिया के अंदर कल ही वोटिंग होनी है। यदुवीर की सीट मैसूर, उस पर भी वोटिंग है। सुकांत मजूमदार, ये भी हाई प्रोफाइल सीट है। वैभव गहलोत, कैलाश गहलोत, ये अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत की सीट जालोर में भी कल वोटिंग होनी है। राजीव चंद्रशेखर जो कि आईटी मिनिस्टर हैं, उनकी सीट पर भी कल वोटिंग होनी है।
ओम बिरला स्पीकर modi सरकार में रहे दूसरी कार्यकाल के अंदर, उनकी सीट पर कोटा में कल वोटिंग होनी है। गजेंद्र शेखावत BJP के कद्दावर नेता, केंद्रीय मंत्री, उनकी सीट पर वोटिंग होनी है। मंसूर अली खान congress के नेता, उनकी सीट बेंगलोर पर भी कल वोटिंग होनी है। तेजस्वी सूर्या BJP के यूथ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी सीट पर भी कल वोटिंग होनी है। भूपेश बघेल congress के कर्नाटक छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रहे, उनकी सीट पर भी कल वोटिंग होनी है। और नवनीत कौर राणा जो कि भाजपा के अंदर अभी नई नई शामिल हुई है, पहले निर्दलीय सांसद थी, उनकी सीट पर भी कल वोटिंग होनी है। तो अब देखना यही है कि दूसरे चरण में डैमेज कंट्रोल हो पाएगा, दूसरे चरण के अंदर रिकवरी हो पाती है, या दूसरे चरण में भी पहले चरण के तरीके से ही झटका लगने वाला है। आप क्या सोचते हैं और भाजपा के अंदर की जो बगावतों की खबर है उससे आप क्या अंदाजा लगा पा रहे हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए Online News India को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।